नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जब भी मैं ओटीटी पर रिलीज़ हुई मूवीज़, वेब सीरीज़ देखता हूँ या फिर थिएटर में रिलीज़ हुई मूवीज़ वगैरह देखता हूँ, तब उनमें एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा खटकती है कि ये लोग प्यार को एक भोग वासना की दृष्टि से दिखाते हैं कि प्यार माने भोग वासना, लस्ट, सेक्स, उसके अलावा प्यार कुछ भी नहीं है। अगर आपको प्यार में इंटरेस्ट नहीं है, उसको धोखा दे दो, किसी और के साथ सो लो, बस यही चीज़ आपको इन सभी फिल्मों में दिखाया जाता है। तो जब भी अं-, मेरे अंदर ये कचरा जमा होता है तब मैं कोरियन ड्रामा देखने का सोचता हूँ, क्योंकि कोरियन ड्रामा देखने के बाद मेरे अंदर एक पॉजिटिविटी आती है, एक चेहरे पे स्माइल निकलती है, आंख में से आंसू निकल जाते हैं। इतने बेहतरीन कोरियन ड्रामाज होते हैं। आज इस कोरियन ड्रामा को देखते वक्त भी ऐसा ही हुआ। मैं बात कर रहा हूँ नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुआ business proposal. ये एक रोमांटिक कॉमेडी कोरियन ड्रामा है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊँ तो दोस्तों सच बता रहा हूँ, मेरा दिल बाहर आके नाच रहा था। इतना सुंदर कोरियन ड्रामा अपने जीवन में कभी नहीं देखा होगा। हालांकि मैंने अभी तक लाइफ में सिर्फ और सिर्फ चार कोरियन ड्रामा देखे हैं। ये एक है और तीन और है जिसका मैंने कभी रिव्यू ही नहीं किया है, क्योंकि उस वक्त मेरा चैनल नहीं था। अगर आप चाहते हैं कि मैं उन तीनों कोरियन ड्रामा के रिव्यूज़ करूं तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। अब दोस्तों इस कोरियन ड्रामा में इतना रोमांस है, इतना रोमांस है कि यार एक तरफ पे आप कह दो कि यार बस अब और ज़्यादा नहीं देख सकता, क्योंकि मेरा दिल बाहर निकल के फट जाएगा। इतने रोमांस आपके इस कोरियन ड्रामा में देखने को मिलेगा। मतलब सच बता रहा हूँ, इसमें जो केमिस्ट्री उन दो कैरेक्टर की दिखाई गई है ना, आप उनके आंखें अपने पलके नहीं झपका सकते, इतनी सुंदर तरीके से उनको दिखाया गया है। इस कोरियन ड्रामा की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो कांग तेमू एक बहुत ही बड़ी फूड कंपनी के प्रेसिडेंट होते हैं। वो अपनी ही एम्प्लॉई सिन्हारी के प्यार में पड़ जाता है और उनके पीछे बहुत ही लंबी कहानी होती है। तो क्या उनकी रिलेशनशिप आगे बढ़ पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा। अब दोस्तों जब भी आप कोरियन ड्रामा देखना शुरू करते हो तब शुरुआत का पहला एपिसोड सभी कैरेक्टर के साथ इंट्रोडक्शन ही होता है कि ये कैरेक्टर ये काम करता है, ये कैरेक्टर का ये काम है। तो शुरुआत में आपको इंट्रोडक्शन ही दिखाया जाएगा, लेकिन पहले एपिसोड के बाद आप कभी भी इनको छोड़ ही नहीं पाओगे। लगातार चाहे इनके दस एपिसोड हो, बारह एपिसोड हो या फिर सोलह एपिसोड हो, लगातार आप बस बिंज वॉच ही करोगे। उसके अलावा आपको देखने का मौका ही नहीं मिलेगा। इसके साथ भी ऐसा ही होता है, चाहे वो प्रेसिडेंट कांग का कैरेक्टर हो, सिन्हारी का कैरेक्टर हो, उसके सेक्रेटरी का कैरेक्टर हो, उसकी गर्लफ्रेंड का कैरेक्टर हो, दादाजी का कैरेक्टर हो, सभी के साथ हम इमोशनली कनेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि इसमें इतना रोमांस है। प्रेसिडेंट कांग सिन्हारी के लिए रोमांस की सारी हदें पार कर देते हैं। मतलब जो भी सिन्हारी को पसंद है उसके लिए सब कुछ कर देते हैं और वो देखने में सच में मज़ा आता है।
मतलब एक पल के लिए तो ऐसा ही लग रहा था कि यार इससे बेहतरीन कोरियन ड्रामा हो ही नहीं सकता। मतलब जो रोमांस इन्होंने दिखाया ना, सच में बेहतरीन। और कहीं पे भी उनको देख के वो वाली फीलिंग नहीं आ रही थी कि प्रेसिडेंट काम किसी भोग वासना की दृष्टि से देख रहे हैं या फिर उनके साथ सेक्स करना चाहते हैं, बिल्कुल भी नहीं। इतना प्योर वो चीज़ लग रही थी कि उनके अंदर दिल से सिन्हारी के लिए प्यार आ रहा है। वो चीज़ आपको इस पर ज़रूर से देखने को मिलेगी। इसके टोटल बारह एपिसोड है और हर एक एपिसोड की लेंथ एक घंटे की है। बस यही चीज़ लोगों को खटकती है कि यार मैं एक घंटे के बारह एपिसोड कैसे देख पाऊंगा। बस यही जो विचार है ना आपके मन में निकाल देने का। एक बार आप देखना शुरू करो, उसके बाद आप कभी छोड़ ही नहीं पाओगे। इमोशनली रो दोगे, कनेक्ट हो जाओगे और इसके अलावा कुछ और देखने की इच्छा ही नहीं होगी। मतलब सच बता रहा हूँ, अभी दो तीन दिन तक इतना फ्रेश मालूम मेरे को लग रहा है कि यार मैं कुछ और देखने की इच्छा ही नहीं हो रही है, क्योंकि ये जो भोग वासना की जो भी मूवीज़ आती है उनको तो बस अब देखने की इच्छा ही नहीं होती है, क्योंकि मैंने कोरियन ड्रामा देखा है जो इतना सुपीरियर था, इतना पावरफुल था। सच बता रहा हूँ, ये अंदर से आपको इतना रोमांटिक फील करवाएगा, इतना शानदार फील करवाएगा जिसकी कोई हद नहीं है। ये कोरियन ड्रामा आपको नेटफ्लिक्स में हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगा और इसकी जो हिंदी डबिंग है वो भी सच में बेहतरीन है। संकेत महात्रे जो हमारे फेवरेट डबिंग आर्टिस्ट है, उन्होंने इसके लीड कैरेक्टर कांग तेमू की डबिंग की है, जो उन पर पूरी तरीके से जचती है। आप ये कोरियन ड्रामा ज़रूर से देखना, इसको बिल्कुल भी मिस मत करना। मैं business proposal को दूंगा nine out of ten stars. आपको review कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर review अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।